और एक बड़ी खबर आ रही है भारत की अर्थ्विवस्था 3.75 च्रिलियन की हो गई है ये कहा है बीजेपी ने 2014 के पहले 2 च्रिलियन की थी अर्थ्विवस्था दो साल से सबसे तेजी से बढ़ रही है हमारी अर्थ्विवस्था अप्रिल में GST कलेक्शन एक लाग 87 हजार करोड रुपे हुआ भारत की अर्थ्विवस्था 3.75 च्रिलियन की हो गई है ये कहना है बीजेपी का बीजेपी ने अपनी प्रेस कॉन्फरेंस में ये दावा किया है कि दो साल में सबसे तेजी से बढ़ी है हमारे देश की अर्थ्विवस्था भारत की अर्थवस्था 3.75 ट्रिलियन की हो गई है और 2014 के पहले 2 ट्रिलियन की थी अर्थवस्था यानि 2 साल में सबसे तेजी से भड़ी है भारत की अर्थवस्था अप्रिल में GST कलेक्शन की अगर बात करें तो 1,87,000 करोर रुपे था यह दावा है बीजेपी का अभी थोड़ देर पहले बीजेपी की प्रस कॉंफरेंस हुई है और उसमें बीजेपी के नेता ने दावा किया है पिछले 60 वर्ष में यह 2 ट्रिलियन यूज डॉलर थी जो बढ़के इतने कम समय में लगभग 3.75 ट्रिलियन डॉलर एकॉनमी हो गई है और मैतुबून बात यही नहीं है कि भारत की अर्थववस्ता अच्छी चल रही है बट फॉर दे लास्ट टू कॉन्जीकुटिव यह यह कंटिनुवस्ली विश्व की सबसे तेज गती से बढ़ती हुई अर्थववस्ता है और आने वाले साल में इस कमिंग एर के अंदर भी यह विश्व की सबसे बड़ी अर्थविष्ता तेज गती से बढ़ी अर्थविष्ता रहने वाली है यह सपश रूप से आती है और सबसे महत्पून बात जो मैं यह बताना चाहता हूँ वह यह है कि भारत की जो economy is now become the growth engine for the world and this is not only a mere statement but it is supported by several data जो पिछले एक सब्ता पंदा दिन के अंदर रिलीज हुए है inflation figure कल आई थी inflation जो world की biggest economy इसको दिक्कत कर रहा है वह inflation figure retail inflation 4.25% से है RBI का target है 4% plus minus 2 आज महंगाई की दर कल figure आई है 4.25% और food inflation जो की आम आदमी के लिए बहुत ही दिक्कत करता है वह गिर के 3.84% से 2.91% पे हो गया है उसके पहले NSSO का data आया था inflation तो एक data है उसके पहले NSSO का data आया था जिसमें GDP growth rate को 7.2% का इस साल के लिए कहा था और यह उस वक्त की स्थिति है जब global headwinds जो कहते हैं economy को globally restrained कर रही है रोक रही है global economy में recession है उस वक्त NSSO का data आया कि Indian economy growth rate has crossed 7% और उसके पहले कई लोग इस बाते में आशंकित थे कि भारत की GDP growth rate 7% से नीचे आ जाएगी तो बीजूपी का बड़ा दावा की दो साल में बड़ी तेजी से बड़ी है भारत की अर्थ्ववस्था फिलाल रुकते हैं